ठीक है, तो हम पैरा नंबर 502 में थे। तो TRACK RECORDING या हमारे जो जितने भी टाइप्स ऑफ जो मशीन्स हैं, TRACK RECORDING car, OMS और oscillograph car, basically these are equipments that are mounted on train. ये ट्रेन माउंटेड इक्विपमेंट्स है, मशीन्स है कोई जो ट्रेन माउंटेड है, जिसके अंदर से हमारी जो TRACK RECORDING car है एक्सक्लूसिवली सिर्फ ट्रैक की रिकॉर्डिंग के लिए यूज होती है। इसी तरह से ऑसिलोग्राफ कार है, सिर्फ ऑसिलेशन मेजर करने के लिए यूज होती है। इनमें से जो सेकेंड वाला है ऑसिलेशन मॉनिटरिंग सिस्टम, ये किसी भी ट्रेन में लगाया जा सकता है। एक टाइप का ऑसिलेशन मॉनिटरिंग का जो डिवाइस होता है वो ट्रेन के फ्लोर पर लगा दिया जाता है। तो बेसिकली ये अंडर लोडिंग, जैसे कहा कि under loaded condition, under loaded condition ये यूज होता है ना, अंडर लोडेड कंडीशन हमारा जो टीआरसी काम करती है ना। तो यानी जब गाड़ी चलती है तो गाड़ी, चलती गाड़ी के अंदर ट्रैक पैरामीटर कहाँ पर उसको लैटरल जर्क आ रहा है, तो कितना ऑसिलेशन हुआ, एक्सेलरेशन कितना हुआ, वर्टिकल झटका लग रहा है तो कितने अमाउंट से हुआ, ये सारी की सारी चीजें, गेज कहीं पर ज्यादा है कहीं कम है, प्रोफाइल क्या है रेल का, किस तरीके से, यानी ट्रैक के अंदर जितनी भी इरेगुलरिटीज हो सकती है वो सारी की सारी चीजें ये जो हमारे जो, हमारे जो रिकॉर्डिंग का जो मैकेनिज्म है ट्रैक मॉनिटरिंग का, ये उसको रिकॉर्ड करता है। तो हमने अभी पढ़ा था inertial principle of measurement TRACK RECORDING car का, और हमने पढ़ा, और हमने क्या पढ़ा, और हमने पढ़ा गेज मेजरमेंट। तो TRACK RECORDING car जैसे बताया कि इनर्शियल प्रिंसिपल पे काम करती है सारे ट्रैक पैरामीटर के लिए एक्सेप्ट गेज, तो हमने इनर्शियल प्रिंसिपल ऑफ मेजरमेंट पढ़ लिया। दूसरा हमारा है गेज मेजरमेंट, दूसरा हमारा है गेज मेजरमेंट। ठीक है, तो गेज मेजरमेंट हमने देखा कि गेज मेजरमेंट दो टाइप के हमारे पास गेज मेजरमेंट है, तो वो गेज सेंसर दो टाइप के हमारे पास है। पहला है कि जब स्पीड अप टू 100 के एम पी एस तक जो रिकॉर्ड करेगा वो होगा कॉन्टैक्ट गेज सेंसर है, जो स्पीड अप टू 160 के एम पी एच रिकॉर्ड कर सकता है उसको हम कहते हैं contactless laser based gauge sensor. तो इस टाइप के हमारा हो गया। ठीक है, तो पैरा 502 हमने पढ़ लिया। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं पैरा 503 में। पैरा किस चीज के बारे में बात करता है para 503? Quick calibration, recording and speed. Quick calibration, recording and speed के बारे में बात करता है मेरा पैरा 503। ठीक है, क्या कह रहा है? Before start of any run, जब भी हम लोग TRACK RECORDING रन करेंगे, जब भी हम TRACK RECORDING रन करेंगे तो क्या करना पड़ेगा हमें? कुछ क्विक कैलिब्रेशन करना पड़ेगा। तो before start of any run, यानी कि रिकॉर्डिंग, एनी रन यहाँ, यहाँ मतलब क्या है? रन यानी recording. Before start of any run, daylight hours only, it should be ensured that quick calibration of the system has been done satisfactorily.
ठीक है, जो हमारे TRACK RECORDING होती है ये कब होती है? TRACK RECORDING कार से डे लाइट आवर्स यानी दिन में किया जाता है, यानी TRACK RECORDING रन जो है ये डे में, डे लाइट आवर्स यानी कि रोशनी में, डे लाइट में किया जाता है। Before start of any run it should be ensure that quick calibration of the system has been done satisfactorily, यानी जो सिस्टम हमारा है उसका कैलिब्रेशन, क्विक कैलिब्रेशन किया गया है सही तरीके से, ठीक है ना। ये इंश्योर करना है कि क्विक कैलिब्रेशन हुआ है या नहीं। The TRACK RECORDING car specials must have a th-, through run over the section. The TRACK RECORDING car special यानी टीआरसी स्पेशल इसको हम लोग बोलते हैं, TRC special, TRACK RECORDING car special, उसको टीआरसी स्पेशल आमतौर पे बोलते हैं। TRACK RECORDING car special must have, very important thing this one, must have a through run over the section between two major stations and run through main lines only at all stations. यानी हमारी जो TRACK RECORDING car होती है उसको थ्रू रन यानी कि अनइंटरप्टेड रन, उसको क्लियर पाथ चाहिए। थ्रू रन का मतलब क्लियर पाथ, ठीक है, यानी कि जब वो एक पर्टिकुलर स्पीड में गाड़ी होगी, उसके बारे में अगले पैरा में, अगले पॉइंट में है मेंशन किया है, वो मैं अभी पढ़ाऊँगा आपको। तो जब रिकॉर्डिंग उसको थ्रू मिले यानी कि उसको आज अनइंटरप्टेड कहीं पे उसको लेके गए, यहाँ से पर्टिकुलर कुछ किलोमीटर मान के चलो 10 15 20 किलोमीटर लेके गए, फिर उसको खड़ा कर दिया या उसको सिग्नल नहीं दिया, वो स्लो है, तो रिकॉर्डिंग नहीं होता, that is non recorded run हो जाता है, वो नॉन रिकॉर्डेड रन हो जाता है। क्या कह रहा है, TRACK RECORDING car special must have through run, यानी कि उसको क्लियर पाथ चाहिए over the section between two major station and run through main lines only. अच्छा चलो थ्रू रन ही कराना है, बोले चलो कहीं पे मेन लाइन, बोले इसको खड़ा नहीं करना तो कहीं से बोले लूप लाइन से लेकर चले जाएँगे, नो, यार्ड से पास करेंगे नहीं, run through main lines only at all station, यानी क्लियर टीआरसी जो हमारी है TRACK RECORDING car, इसको थ्रू रन देना है और मेन लाइन से ही जाएगी हर स्टेशन से, इसको इंश्योर करना है, ठीक है, ये चीज को इंश्योर करना है। दिस टीआरसी यानी TRACK RECORDING car is being run by RDSO. कौन चलाता है इसको, आगे सब लिखा हुआ है आगे के Paragraph में। ये आरडीएसओ द्वारा चलाई जाती है और ये जो हमारी जो रन होती है इसको क्लियर पाथ देना जरूरी है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट हम पढ़ते हैं, पॉइंट नंबर 3। पॉइंट नंबर 3 हमारा क्या कहता है, देखें।
The track recording parameter, the track recording, the track parameter recording is independent of speed. Track parameter recording is independent of speed, यानी कि ट्रैक का जो पैरामीटर जो रिकॉर्ड करते हैं वो स्पीड के ऊपर डिपेंड नहीं करता है, लेकिन एक, अ, क्राइटेरिया के ऊपर है। The track parameter recording is independent of speed above a minimum speed of 20 kmph which is needed for inertial platform. यानी इनर्शिया प्रिंसिपल जो काम करने के लिए कम से कम स्पीड क्या चाहिए, कितना चाहिए, 20 kmph. The track parameter recording is independent of speed above a minimum speed of 20 kmph which is needed for inertial platform. However, however, the track recording car should be run at the maximum speed of section for objective assessment of ride quality in terms of acceleration peaks and ride index. क्या कह रहे हैं, ट्रैक पैरामीटर रिकॉर्ड करने। देखो दो चीजों के बारे में यहाँ पर बात हुई है, दो चीजों के बारे में यहाँ पर बात हुई है। पॉइंट नंबर 3 हम जरा समझ लें क्या कहना चाह रहे हैं। यहाँ पर दो चीजों के बारे में बात हुई है। पहली बात हो रही है कि भाई ट्रैक पैरामीटर जो है रिकॉर्डिंग जो है स्पीड के ऊपर डिपेंड नहीं करता, लेकिन आगे ये कहा है कि भाई इसके अंदर कम से कम 20 केएमपीएच की स्पीड तो होनी चाहिए टीआरसी को चलने के लिए, ताकि इनर्शियल प्लेटफॉर्म जो है उसका काम करे। इनर्शियल प्रिंसिपल पे हम लोग ट्रैक पैरामीटर लेते हैं बहुत सारे, तो कम से कम 20 केएमपीएच की स्पीड चाहिए। ये बात तो क्लियर हो गई कि भाई 20 केएमपीएच मिनिमम हो, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि अबव 20 किसी भी स्पीड पर गाड़ी चलाई जाए टीआरसी ना। क्या कह रहे हैं, track recording car should be run at the maximum speed of section. जो सेक्शन का मैक्सिमम स्पीड होगा उस स्पीड पर कोशिश की जाए कि उस स्पीड पर चलाएँ। The track recording car should be run at the maximum speed of section for objective assessment of ride quality, यानी कि राइड क्वालिटी को ऑब्जेक्टिव असेसमेंट करने के in terms of acceleration peak and ride index, ठीक है ना। तो राइड इंडेक्स निकालने के लिए और एक्सेलरेशन पीक को रिकॉर्ड करने के लिए मैक्सिमम स्पीड पे गाड़ी चलाई जाए, ठीक है। यहाँ बोलने का मतलब क्या है कि देखिए भाई रिकॉर्डिंग तो 20 के ऊपर किसी भी स्पीड पर करेगी, लेकिन जितना देखो सिंपल लॉजिक है कि अगर हम गाड़ी स्पीड में चलाएँगे तो उसका जो है डायनामिक लोड जो होगा वो जरा कम होगा, तो उसके अंदर एक्सेलरेशन वगैरह जो वर्टिकल लैटरल जरा कम होगा। लेकिन अगर ज्यादा स्पीड में गाड़ी चलाएँगे तो वो जो है एक्सपोनेंशियली ज्यादा वैल्यू आएगी, तो हमको ज्यादा बेटर पता चलेगा ना भाई। हम तो गाड़ी मैक्सिमम स्पीड में चलाएँगे, अगर मैक्सिमम स्पीड के हिसाब से हमने उसको पैरामीटर लिया और उसको रेक्टिफाई किया तो लोअर स्पीड के लिए जाहिर सी बात है कि वो जो है हमारे लिए अच्छा होगा। इसलिए कहा जा रहा है कि मैक्सिमम स्पीड पे चलाई जाए ताकि objective assessment in terms of acceleration peak and ride index हमें मिल जाए। ये यहाँ पर दो चीजों के बारे में बात हुई है, ठीक है। नेक्स्ट हमारा क्या है, इसी के अंदर एक बचा हुआ है, any recording done, any recording done below speed of 20 kmph is taken as non recorded. यानी अगर किसी पोर्शन से 20 kmph से कम स्पीड से गाड़ी हमने टीआरसी पास की मजबूरन, अगर कोई पर्टिकुलर पैच है जहाँ पर से कॉशन ऑर्डर है या कंडीशन ऑफ ट्रैक वैसी नहीं है या कोई वहाँ पर, अ, जो भी कंडीशन होने हो सकती होगी, अनअवॉइडेबल सिचुएशन जिसे हम कहते, सर्कमस्टांसेस हम कहते हैं, अगर कहीं पर 20 kmph से कम स्पीड पे टीआरसी जाएगी तो that is called as non recorded run. Any recording done below speed of 20 kmph is taken as non recorded run. उसे हम लोग नॉन रिकॉर्डेड बोलेंगे, यानी कि उसको हम लोग कंसिडर नहीं करेंगे। तो दिस पैरा 503 आई गेस सबके लिए, सब, अ, सबको क्लियर हो गया। इसके अंदर बात हुई है कि जो है हमारी टीआरसी जो चलेगी दिन में चलाई जाएगी और चलाने के पहले क्विक कैलिब्रेशन करना चाहिए ताकि सेटिस्फैक्ट्री रन हो पाए। दूसरी बात इसके अंदर हुई है कि जो ट्रैक टीआरसी जो चलाई जाएगी उसको थ्रू पाथ देना है, क्लियर पाथ देना है किन्हीं दो स्टेशनों के बीच में, और हमेशा मेन लाइन से चलाई जाएगी। तीसरा ये कहा गया है कि ट्रैक पैरामीटर रिकॉर्डिंग जो टीआरसी का स्पीड के ऊपर डिपेंड नहीं करता, लेकिन कम से कम 20 kmph की स्पीड चाहिए। फिर आगे ये भी कह रहा है कि भाई TRACK RECORDING जो है मा-, सेक्शन की मैक्सिमम स्पीड पे चलाया जाए ताकि जो है एक्चुअल एक्सेलरेशन पीक और राइड इंडेक्स हमें उसका प्रॉपर ऑब्जेक्टिव असेसमेंट हम कर पाएँगे। और ये भी कहा है कि अगर 20 kmph की स्पीड से कम पर कोई पैच से टीआरसी पास की गई तो that will be called as non recorded run. Sometimes track में कोई कोई जगह पर ऐसी ज्योमेट्री होती है जहाँ पर हम लोग गाड़ी उतनी स्पीड में नहीं ले जा पाते हैं, तो उन जगहों का तो टीआरसी से रिकॉर्डिंग नहीं हो पाएगा, तो उसका मैनुअली उसका जो TRACK पैरामीटर लेना पड़ेगा और उसका मैनुअली उसका मेंटेनेंस करना होगा। नेक्स्ट पॉइंट हमारा पैरा 504, पैरा 504 क्या बात करता पैरा 504 देख लेते हैं जरा। Arrangements for running track recording car, arrangements for running track recording car, TRC को चलाने के लिए अरेंजमेंट क्या कह रहा है। Point number 1, on receipt of monthly programme, On receipt of monthly program for running of TRCs on various zonal railways issued by RDSO. यानी देखो मैंने कहा ना कि टीआरसी चलाते कौन है, कौन चलाता TRC? RDSO, Research Design and Standard Organisation, which is located at Lucknow. तो टीआरसी चलाती कौन सी ऑर्गेनाइजेशन है? RDSO. Throughout the Indian Railways, various zonal railways लिखा है ना, तो उनका एक प्रोग्राम होता है, मंथली प्रोग्राम। तो एक मंथली प्रोग्राम होता है जो वेरियस जोनल रेलवेज को इश्यू किया जाता है। वो पर्टिकुलर जोन से चलेगी तो वहाँ कौन कौन से जगह पे कब कब आने वाली है, एक उसका प्रोग्राम होता है। तो कहा गया on receipt of monthly program for running of TRCs on various zonal railways issued by RDSO. अब उन्होंने प्रोग्राम दे दिया, अब जोनल रेलवेज ने क्या करना है? जोनल रेलवेज ने क्या करना है? Zonal railways shall arrange for suitable power, crew, consumables and path for an un-, uninterrupted run of the TRC as per RDSO program. Program RDSO बनाएगा मंथली प्रोग्राम कि कौन-कौन से वेरियस रेलवेज में कब कब आने वाली है टीआरसी, और जोनल रेलवेज जो होगी उनका काम क्या है, उनको जो है उस टीआरसी को चलाने के लिए पावर, पावर यानी कि लोको वगैरह देना पड़ेगा ना टीआरसी चलाने के लिए। टीआरसी तो एक कैबिन एक, अ, मतलब, अ, इट इज नॉट, अ, क्या कह सकते हैं हम लोग कि अपने से नहीं चल सकती है, वो सेल्फ प्रोपेल्ड नहीं है, तो उसको पावर लगेगा, पावर लगेगा यानी लोको वगैरह, और उसको चलाने के लिए क्रू भी लगेगा, स्टाफ भी लगेगा, ड्राइवर का वगैरह। तो zonal railway shall provide suitable power, crew, consumables. Consumables जैसे कि उसको यूज करने के लिए कुछ ऑयल्स वगैरह लगते होंगे, फ्यूल वगैरह लगता होगा, व्हाटएवर जो कुछ भी लगता रहेगा असिस्टेंस, वो सारी की सारी चीजें कौन प्रोवाइड करेगा? जोनल रेलवे। और सबसे इंपॉर्टेंट इन सब के अंदर क्या है, इन सब में इंपॉर्टेंट है कि clear path and path for an uninterrupted run. This is the most important thing. आपने सब कुछ दिया, आपने प-, पावर दे दिया, आपने क्रू दे दिया, आपने कंज्यूमेबल दे दिया, आपने हर चीज का ख्याल रखा, लेकिन आप रन करने के लिए क्लियर पाथ अरेंज नहीं कर पा रहे, तो there is no purpose of running this TRC. तो ये जो जिम्मेदारी किसकी है? जोनल रेलवे की है कि zonal railway shall arrange for suitable power, crew, consumables and path for an uninterrupted run of the track recording car as per RDSO program. ठीक है, तो ये तो पहला पॉइंट हो गया। दूसरा point, ADNs and SSCs, Assistant Division Engineer and Senior Section Engineers headquartered at originating, headquartered at originating or halting station shall coordinate for proper placement, जो एईएन और एसएससी जो जहाँ पर जो आ, मतलब टीआरसी आ रही है वहाँ के एईएन और एसएससी की ज़िम्मेदारी है हेडक्वार्टर एट ओरिजिनेटिंग और हॉल्टिंग स्टेशन, यानी कि जहाँ से टीआरसी स्टार्ट हो रही है या जहाँ पर आकर रुक रही है, उनका काम है they will coordinate for proper placement of TRC, watering, charging and other assistance for the TRC special. जो हमारी जो टीआरसी स्पेशल होगी इसके अंदर क्रू हमारा रहेगा, उसको पानी लगेगा, उसको इलेक्ट्रिक चार्जिंग वगैरह, वाटर सप्लाई लगेगा, कुछ असिस्टेंट लगेगा कि भाई सही जगह पर उसको प्लेस किया जाए ताकि अगले दिन रन के टाइम पे वो आसानी से निकल जाए, है कि नहीं, कोई अनइंटर मतलब कोई इंटरप्शंस ना हो। तो shall coordinate for proper placement, watering, charging and other assistance for the TRC special. यानी दो चीजों के बारे में बात हो गई अरेंजमेंट में। एक तो ये हो गया कि भाई जब आएगा तो पावर क्रू कंज्यूमेबल और पाथ देना, ये हमारे जोनल रेलवे का काम है। और जो जिसके सेक्शन में चलनी है, जहाँ पे से ओरिजिनेट हो रही है, यानी जिनके स्टेशन से टीआरसी स्टार्ट हो रही है या जहाँ पर आके रुक रही है एक रन के बाद में, उनका काम है कि उसको टीआरसी को सही जगह प्लेस किया जाए, वाटरिंग, चार्जिंग और अदर असिस्टेंस जो भी लगेगा टीआरसी स्पेशल को इंश्योर करा। ये एईएन और एसएससी का काम है। पैरा 504 हमारा हो गया, पैरा 505। अब जब टीआरसी चलेगी, जब हमारी टीआरसी चलेगी तो officials to accompany the TRC run. जब हमारी टीआरसी चलेगी तो टीआरसी रन जो है, who will accompany it, उसको इसके साथ में कौन रहेगा? तो कहा जा रहा है सेक्शनल सीनियर डीएन और सीनियर डीएन और DN, assistant divisional engineer, senior SSC P-Way incharge shall accompany TRC run in their section. यानी कि जिनके सेक्शन में चल रही है वहाँ के सीनियर डीएन या डीएन जो होंगे वो टीआरसी को अकंपनी करेंगे, उनके साथ में एएन भी होंगे, उनके साथ में उन उन सेक्शंस के इंचार्ज पीडब्ल्यूआईज भी होंगे। उन सारे के सारे लोगों को टीआरसी रन को अकंपनी करना है। सेक्शनल सीनियर डीएन और DN shall ensure proper liaison in the control office for suitable path. अभी सीनियर डीएन के लिए कहा है कि भाई इनकी ज़िम्मेदारी होगी कि कंट्रोल ऑफिस से प्रॉपर कोऑर्डिनेशन करके, करके सुटेबल पाथ दिलाया जाए और मॉनिटरिंग और टीआरसी स्पेशल हो पाए। यानी पाथ अवेलेबल कराना, प्रॉपर मॉनिटरिंग हो, ये ज़िम्मेदारी किनकी है? सीनियर डीएन या डीएन की है। जो भी सेक्शन के सीनियर डीएन या डीएन होंगे उनकी ज़िम्मेदारी, they will be ensuring proper liaison in the control office for suitable path and monitoring of the TRC special. The soft copy, soft copy of TRC recording shall be provided by RD, RDSO officials and the same shall be uploaded in TMS.
ठीक है। The soft copy of TRC recording, and जो टीआरसी ने रिकॉर्डिंग किया तो उसकी जो सॉफ्ट कॉपी होगी, उसका जो डेटा होगा, shall be provided by RDS officials. जो हमारी जो टीआरसी होगी उसको जो लेकर चल रहे हैं, उनका जो क्रू है, दे आर आरडीएस ऑफिशियल्स। तो वो क्या करेंगे, ट्रैक टीआरसी की रिकॉर्डिंग की सॉफ्ट कॉपी अवेलेबल करा के देंगे, और साथ ही साथ में the same shall be uploaded in TMS. ये कौन करेगा? आप देखो एग्जाम में पूछा था कौन करेगा इसको अपलोड, तो भाई जो आदमी रिकॉर्डिंग को जो अवेलेबल करा कर दे रहा है, यहाँ पर देखो ना क्लियर है वो, the soft copy of TRC recording shall be provided by RDS officials and the same shall be uploaded in TMS. तो वो क्या करेंगे, दो काम करेंगे, एक तो आपको सॉफ्ट कॉपी अवेलेबल करा देंगे टीआरसी रिकॉर्डिंग होने के बाद में, और दूसरा उसको क्या करेंगे, टीएमएस के अंदर अपलोड कर देंगे। तो who will uploading it, तो जो भी आरडीएसओ का जो हमारा uh, जो है स्टाफ होगा जो टीआरसी को अकंपनी कर रहा है, यानी कि शॉर्टकट में बोल, बोल सकते हैं कि टीआरसी इंचार्ज जो होंगे, they will upload this recording data in TMS, they will upload this recording data in TMS. आई बात समझ में? तो ये हो गया हमारा पैरा 505। ओके, आगे बढ़ते हैं हम लोग पैरा 506, पैरा 506 हम लोग अब हम पढ़ेंगे frequency of track recording. Frequency of track recording यानी कब कब TRACK RECORDING करना है, उसकी फ्रीक्वेंसी। तो frequency of track geometry monitoring by TRC is as under, the frequency of track geometry monitoring by TRC is as under. क्या है फ्रीक्वेंसी, तो इसे देख लेते हैं। स्पीड के आधार पर है। किसके आधार पर है frequency of track recording? It is based on speed, speed के आधार पर है। तो अलग-अलग रूट्स हैं। तो पहला कैटेगरी है routes with speed above 130 kmph, routes with speed above 130 kmph once in 2 months. अब अगर हम लोग मैनुअल के हिसाब से अबव 130 kmph का क्लासिफिकेशन करें तो वो आ जाता है हमारा रूट अबव 130 kmph यानी अप टू 160 kmph, यही हुआ ना। तो इसे मैं ऐसा भी कह सकता हूं कि ग्रुप ए रूट जहां पर होगा, जो भी रूट होगा हमारा ग्रुप ए, तो वह वहां पर 2 महीने में एक बार। Routes with speed above 130 kmph यानी 130 के ऊपर का जो रूट होगा वहां 2 महीने में एक बार टीआरसी चलाई जाएगी, उसकी फ्रीक्वेंसी हो गई। दूसरी routes with speed above 110 kmph and up to 130 kmph, यानी ये कौन सा रूट हो गया फिर अभी हमारा ग्रुप बी रूट, 110 के ऊपर है लेकिन 130 तक है, तो इसको हम कह सकते हैं कि ये ग्रुप बी रूट होंगे हमारे। क्या होंगे? ग्रुप ग्रुप बी रूट होंगे। क्या होंगे ये हमारे? ग्रुप बी रूट हो सकते हैं हमारे। वो ग्रुप ए रूट था, ये ग्रुप बी रूट। तो ऐसा कह सकते हैं कि ग्रुप ए रूट में दो महीने में एक बार टीआरसी चलनी है और ग्रुप बी रूट में तीन महीने में। ठीक है, आगे क्या कह रहे हैं? अब तीसरा कैटेगरी क्या है? Routes with speed above 100 and up to 110 kmph। यहाँ थोड़ा सा अलग हो गया। जिन रूट पे स्पीड 100 से ऊपर है लेकिन 110 तक है, above 100 and up to 110 kmph, वहां पर चार महीने में एक बार। ठीक है, और routes with speed up to 100 kmph, तीसरा क्या है? चौथा I mean routes with speed up to 100 and 100 kmph, तो that is once in six months. ठीक है, तो इसको अगर हम लोग शॉर्टकट में लिखना चाहे तो we can write it like this, we can write it like this. मैं अपने मेरे तरीके से लिखता हूं, याद करने के लिए आसान रहेगा। स्पीड लेस देन और इक्वल टू 100 kmph, उसके लिए हो गया। दूसरा क्या है? स्पीड 100 से ज्यादा है लेकिन कितना? अप टू 110 के। तो अप टू लिया तो यानी कि अप टू लिया, इसका मतलब क्या है कि वो उसके अंदर इंक्लूडेड है। अप टू लिया तो उसके अंदर वो वैल्यू इंक्लूडेड है। ठीक है, तीसरा हमारा क्या हो गया? 110 से ज्यादा, लेकिन कहां तक, कहां तक? अप टू 130, यानी थर्टी, 130 के एमपीएच जिसके अंदर इंक्लूडेड है। ओके, तो this one. और चौथा हमारा है स्पीड मोर देन 130 के एमपीएच और जो भी स्पीड हो उसके अंदर। ठीक है, तो ये चार अलग अलग हो गए। तो इसको अगर आपको ऐसा याद रहेगा लेस देन 100, फिर 100 से लेके 110, 110 से 130 और नीचे हो गया 130, तो 6432, 6432, ऐसा मतलब इसको याद करने का तरीका आप अपने आप ही तरीका यूज कुछ कर सकते हैं। ठीक है, तो इसको शॉर्टकट में इस तरीके से लिया जा सकता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। पैरा 507, पैरा 507।
Track geometry parameters recorded by TRC. क्या क्या चीजें मेरी टीआरसी रिकॉर्ड करती है। अभी हमने देख लिया था कि भाई इनर्शियल प्रिंसिपल है, ये है, वो है, उसके ऊपर ट्रैक ज्योमेट्री रिकॉर्ड होती है, तो वो क्या क्या चीजें रिकॉर्ड करती है हमारी टीआरसी, तो वो यहाँ पर बताया जा रहा है। Track geometry parameters recorded by TRC. The following track geometry parameters are measured by track recording car. क्या क्या करती है? पहले तो वो अनइवननेस लेती है, दूसरा वो लेती है अलाइनमेंट, तीसरा वो रिकॉर्ड करती है ट्विस्ट, चौथा वो variation of gauge over nominal gauge करती है, पांचवा वर्टिकल एंड लैटरल एक्सेलरेशन लेती है, छठा वो कर्व डिटेल्स लेती है, और सातवां स्पीड ऑफ रिकॉर्डिंग। ठीक है, बेसिकली टोटल सात है। पहला अनइवननेस, अब वो हम लोग थोड़ा सा स्पेसिफिक यहाँ पे कर रहे हैं, unevenness of, unevenness of left and right rail on two selected chords. अब दो अलग-अलग कॉर्ड्स है, वो अभी हम लोग बात करेंगे आगे भी अलग-अलग कॉर्ड्स के बारे में। On two selected chords, two selected chords. इसी तरीके से अलाइनमेंट लेफ्ट और राइट रेल पर लेंगे, ये भी टू सेलेक्टेड कॉर्ड्स पर, कॉर्ड के बारे में बात करेंगे। ट्विस्ट अगेन ये भी जो है on two selected chords, sorry two selected bases, sorry chord नहीं यहाँ पे, ट्विस्ट में टू सेलेक्टेड बेसिस, बेस। फिर बाद में variation of gauge over nominal gauge. Nominal gauge क्या है हमारा इंडियन रेलवे के अंदर 1676 है कि नहीं, 1676 है, तो इससे गेज के वेरिएशन कितना है with respect to 1676। Next point, next point मेरा है vertical and lateral acceleration on coach floor above bogie pivot in test vehicle, यानी लोकोमोटिव, यानी कि हमारी जो टेस्ट व्हीकल या, यानी जो हमारी जो गाड़ी है टेस्ट व्हीकल, उसमें vertical and lateral acceleration coach floor पे कितना हो रहा है। छठा है हमारा कर्व डिटेल। अब कर्व डिटेल के लिए क्या कह रहे हैं कि कर्व डिटेल किसमें मिलेगा आपको, curve detail only in contactless laser based TRC. जहाँ जो हम लोग गेज के टाइम पे हमने देखा था ना, गेज के टाइम हमने देखा था कि एक कॉन्टैक्ट बेस है दूसरा कॉन्टैक्टलेस है, तो जहाँ पर कॉन्टैक्टलेस लेजर बेस है वहाँ कर्व डिटेल भी वो ले पाएगा, यानी कि अप टू 160 केएमपीएच वाला जो होगा ना गेज सेंसर, वो वाला। और सातवां एस्पेक्ट हमारा स्पीड ऑफ रिकॉर्डिंग। ये सात चीजें हमारा टीआरसी रिकॉर्ड करता है, सेवन थिंग्स इट रिकॉर्ड्स। ठीक है, अब उसके अंदर जो जो चीजें रह गई थी वो अब आगे दिया है। पैरा 508 क्या रह गया था, यहाँ पे बात हुई थी ना टू सेलेक्टेड कॉर्ड्स अनइवननेस के लिए, अलाइनमेंट के लिए टू सेलेक्टेड कॉर्ड, ट्विस्ट के लिए दो बेसेस, है कि नहीं, ये सारी चीजें वो यहाँ पर दिया। यही तीनों चीजें देखो ना, unevenness, alignment, twist, unevenness, alignment, twist.
तो उसके लिए यहाँ पर ये पैरामीटर्स यहाँ पर दिए गए हैं, ठीक है। दिस विल डिस्कस, क्या कह रहे हैं, both type of TRCs, both types of TRCs have the ability to measure and calculate track geometry parameters. Both type of TRCs have the ability to measure and calculate track geometry parameters on two user selectable chords or bases in the range of 2 to 20 meters. यानी कि दो टाइप की टीआरसी से दोनों टीआरसी के अंदर जो है ये फैसिलिटी है कि जो है 2 मीटर से लेकर 20 मीटर तक यूजर सेलेक्टेबल कॉर्ड्स या बेसिस पर जो है ट्रैक ज्योमेट्री ली जा सकती है। जो शॉर्टर बेस है, द शॉर्टर वन यानी shorter base is termed as short chord या short base and the other one उसको लॉन्ग कॉर्ड या लॉन्ग बेस बोल सकते हैं। अब यहाँ पर मैनुअल में हमारे बार बार लॉन्ग कॉर्ड शॉर्ट कॉर्ड लिखने की जगह क्या कर दिया है, शॉर्टर वाले के लिए उन्होंने ले लिया है कि जहाँ पर भी शॉर्ट कॉर्ड होगा वहाँ पर सफिक्स लेंगे 1 और जहाँ पर भी लॉन्ग कॉर्ड होगा वहाँ पर सफिक्स लेंगे 2। ठीक है, शॉर्ट कॉर्ड होगा तो सफिक्स 1 लेंगे, लॉन्ग कॉर्ड होगा तो सफिक्स 2 ले लेंगे। इज इट क्लियर? इस तरीके से यहाँ पर कर दिया। आगे क्या कह रहे हैं, the length of short and long chord, length of short and long chord for track monitoring are as under. अब वो वेरियस, uh, एस्पेक्ट्स के लिए अलग-अलग है, तो वो उन्होंने कह दिया कि वो यहाँ पर आपको नीचे दिया गया है। पहले है हमारी बात हो रही थी अनइवननेस के बारे में। अनइवननेस जब आपको लेना है तो उसमें शॉर्ट कॉर्ड 9 मीटर, लॉन्ग कॉर्ड 9 टू ज़ा 18, ठीक है। लेकिन अलाइनमेंट में ऐसा नहीं है। अलाइनमेंट में क्या है, शॉर्ट कॉर्ड 9 सेम है अनइवननेस जैसा अलाइनमेंट में, लेकिन यहाँ पर लॉन्ग कॉर्ड 15। इसी तरीके से बात करते हैं ट्विस्ट की, तो ट्विस्ट जो है इसमें शॉर्ट कॉर्ड या शॉर्ट बेस हमारा है 3 मीटर और लॉन्ग क्या है 15 मीटर, ठीक है, इस तरीके से है। तो ये तीन अलग-अलग, अ, पैरामीटर्स है, अनइवननेस, अलाइनमेंट और ट्विस्ट, इनके शॉर्ट कॉर्ड लॉन्ग कॉर्ड हमें याद करने हैं, ठीक है। यहाँ पर इत्तेफाक से मुझे एक पैटर्न दिखाई दे रहा है, याद वगैरह करना है, कुछ ऐसा करना है तो आप पैटर्न देखिए यहाँ पर, it is something like this.
नाइन से फिफ्टीन, ठीक है। शुरुआत यहाँ पे नाइन से स्टार्ट हुआ, अनइवननेस अलाइनमेंट दोनों नाइन, फिर अलाइनमेंट नाइन का याद रखें, नाइन का फिफ्टीन और ट्विस्ट का मैक्सिमम क्या है फिफ्टीन, और यहाँ नाइन टू ज़ा फिफ्टीन और ये थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन। इस तरीके से ऐसा भी याद कर सकते हैं हम लोग, क्योंकि ये वैल्यूज है तो इसको याद करने के लिए कोई ना कोई तरीका आपको चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट हमारा para five zero nine, para five zero nine. This para 509 is regarding reporting of TRC results. Reporting of TRC results के बारे में बात होती है, ठीक है। इसमें क्या कह रहे हैं, while recording the track parameters, online reports are generated by TRC. While recording, जब, जब ट्रैक पैरामीटर रिकॉर्ड करते हैं तो ऑनलाइन रिपोर्ट जनरेट करती है हमारी टीआरसी, ठीक है। For each block of 200 meter, दो सौ, दो, हर दो दो सौ मीटर पर, यानी एक ब्लॉक उसका जो होता है डेटा रिकॉर्ड करने का 200 मीटर का होता है, 200 meters and for the entire kilometre, यानी कि दो दो सौ मीटर पर, अ, रिकॉर्ड करता है और टोटल एंटायर किलोमीटर पर रिकॉर्ड करता है। तो for while recording the track parameters, online reports are generated by TRC for each block of 200 meter, यानी कि एक किलोमीटर को पांच पार्ट में बांट दिया, तो 200, 200 ऐसा करते करते फॉर द एंटायर किलोमीटर, ठीक है। तो ये यहाँ पर हम देख लेते हैं इनके बारे में क्या चीजें हैं, 200 मीटर्स में क्या क्या डिटेल्स लिया जाता है किस तरीके से। देखिए अभी आगे हम पढ़ रहे हैं रिपोर्टिंग ऑफ टीआरसी रिजल्ट्स में, यहाँ पर इन्होंने क्या कहा है कि भाई टीआरसी दो ब्लॉक में, यानी कि मतलब ऐसा कह सकते हैं कि दो टाइप की रिपोर्ट देती है। दो, जैसा अभी हमने पढ़ा था, पहला तो कह दिया कि ईच ब्लॉक ऑफ 200 मीटर, यानी कि एक किलोमीटर में दो दो सौ मीटर पे एक रिकॉर्ड देती है और एक देते हैं पूरे एंटायर किलोमीटर के बारे में। तो पहले अब हम पढ़ेंगे details of every block of 200 metre. पहला details of every block of 200 metre, ठीक है। तो इसमें क्या क्या चीजें दी, दे जाती है, दी, रहती है वो हम देख लेते हैं। यहाँ पर अच्छा खासा लिस्ट है ये, इसको एक जस्ट हम लोग गो थ्रू कर लेंगे इसमें। तो पहला पॉइंट इसके अंदर है standard deviation values of unevenness of left and right rail on short and long chord, यानी स्टैंडर्ड डिविएशन वैल्यू अनइवननेस के बारे में है ये। L H rail R H rail दोनों का, लॉन्ग कॉर्ड और शॉर्ट कॉर्ड में, तो उसकी स्टैंडर्ड डिविएशन वैल्यू ले लिए, ले लेती है ये। एक डिटेल तो स्टैंडर्ड डिविएशन वैल्यू का मिल जाता है, standard deviation value of unevenness of left and right rail on short and long chord. दूसरा ये भी स्टैंडर्ड डिविएशन वैल्यू है, सेम लेफ्ट और राइट रेल लॉन्ग और शॉर्ट कॉर्ड के लिए, बट ये है अलाइनमेंट के लिए। दूसरा किसके लिए? अलाइनमेंट के लिए। तीसरा क्या आता है उसके अंदर डिटेल 200 मीटर पे, average of variation of gauge over nominal gauge, average of variation of gauge over nominal gauge, यानी नॉमिनल गेज से गेज वेरिएशन का एवरेज। भाई 1676 हमारा प्रॉपर गेज है, इससे एवरेज वेरिएशन 200 मीटर में कितना हुआ, ठीक है। ये तीन पैरामीटर हो गए। फिर नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या है, मेंटेनेंस इंस्ट्रक्शंस। मेंटेनेंस इंस्ट्रक्शन देता है ये, maintenance instructions corresponding to gauge, maintenance instructions corresponding to gauge, यानी गेज के with respect to gauge, M I G लिखा है, नहीं, maintenance instruction corresponding to gauge based on need based maintenance limit. ये अलग अलग लिमिट्स हैं, NBML need based maintenance limit, urgent maintenance limit values for average और मीन गेज, ठीक है। क्या देता है ये हमें, maintenance instructions corresponding to gauge based on need based maintenance limit and urgent maintenance limit values for average mean, average या मीन गेज, ठीक है। यानी कि ये हमें गाइड करता है कि भाई कौन से पर्टिकुलर पैच में यूएमएल है, what is UML, urgent maintenance limit, कि भाई यहाँ पर जाके आप तुरंत अटेंड करें। और दूसरा ये भी बताता है एनबीएमएल, यानी कि नीड बेस्ड, यानी यहाँ पर जो है जरूरत के हिसाब से जो है एक पर्टिकुलर लिमिट के बाहर चला गया है गेज वगैरह, आप जाके उसको अटेंड करें। तो ये भी एक रिपोर्ट के अंदर होता है। साथ ही साथ दो सौ, दो दो सौ मीटर के अंदर और क्या है, एवरेज स्पीड, कि भाई क्या स्पीड पर टीआरसी ने रन किया या क्या स्पीड अचीव किया। Next vertical and lateral ride index, जिसको हम लोग एक्सेलरेशन बोलते हैं ना, vertical and lateral ride index, vertical and lateral ride index on coach floor above bogie pivot, vertical and lateral ride index on coach floor above bogie pivot, that is, it is nothing but accelerometer. What is bogie pivot? ये जरा मैं आपको थोड़ा सा जस्ट फॉर इंफॉर्मेशन बता देता हूँ आप लोग को। हमारी जो ट्रेन होती है, कोई भी कोच होता है जो, उसके अंदर दो बोगीज होती है। ये होता है फ्रंट बोगी, अंडर साइड की बात करो, नीचे का हिस्सा जो होता है, एक होता है फ्रंट और दूसरा होता है रियर, ठीक है। ये जो बोगी होती है इनके अंदर हमारी व्हील्स होती है, है कि नहीं। तो अगर हम लोग अगर इसको प्लान में देखेंगे नीचे से, मैं सिर्फ समझाने के लिए बता रहा हूँ, so that you all can imagine, मैं इसके लिए बना रहा हूँ ताकि आप लोग इमेजिन कर पाओ। तो ऐसा कच्चा पक्का I'm not able to draw properly, but you all try to understand what I want to explain. आप लोग कोशिश करें समझने की मैं क्या बताना चाह रहा हूँ। ठीक है, ये समथिंग लाइक दिस इस तरीके से हमारा जो कोच होता है ना, कोच के नीचे दो बोगीज होती है। ये फ्रंट बोगी, जैसे अगर ट्रेन की डायरेक्शन अगर हमने तय कर दिया तो इसको फ्रंट बोगी बोलेंगे और ये इसको रियर बोगी बोलेंगे, या या लीडिंग या ट्रेलिंग कुछ भी बोल सकते हैं। ये जो बोगी होती है ना, ये नीचे होती है, इसके ऊपर आपका कोच लगता है ना, ऊपर का जो पोर्शन होता है, कोच हो वैगन हो, तो इधर पे बीच में बीच में एक पिवट पॉइंट होता है, सॉरी बीच में एक पिवट पॉइंट होता है, समथिंग लाइक इस तरीके से पिवट पॉइंट होता है। तो क्या होता है, नीचे जो बोगी होती है ना, तो कोच का जो है ना पिवट है, यानी कि अगर मैं इसको अगर इसका साइड सेक्शन बनाऊं तो शायद आप अच्छा समझ पाओगे। इसके अलावा एक और डायग्राम मुझे बनाना पड़ेगा। ये मेरा समझो इस तरीके से हमारा ये है, तो ये जब पिवट पॉइंट समथिंग ऐसा कोनिकल शेप में होता है, मैं थोड़ा सा बनाने की कोशिश करता हूँ, सॉलिड होता है बट ऑब्वियस है। ये जो पार्ट होता है ना, ये ये इसके अंदर इंसर्ट, ये वाला ये वाला इसके अंदर लग जाता है, ये इसके अंदर लगता है। इसको क्या बोलते हैं, बोगी पिवट। इसको क्या कहते हैं हम लोग, बोगी पिवट। ठीक है, ये लिखा ना बोगी पिवट, दे इसको बोलते हैं बोगी पिवट। तो हमारा जो ये एक्सेलरोमीटर रखा जाता है ना, टीआरसी का जो एक्सेलरोमीटर रखा जाता है, इसको कहाँ रखना है, coach floor above bogie pivot. यानी कि देखिए ये ये इसलिए मैं समझा रहा हूं ताकि हम लोगों को ये समझ में आए कि हम ये सोचेंगे कि भाई हमें से कोई ऐसा भी सोच सकता है कि भाई इसको यहाँ रख दिया जाए, इसको यहाँ रख दिया जाए, तो ये गलत हो जाएगा। इसको यहाँ रख दिया जाएगा, ये अगर प्लान में देखा जाए तो इसको यहाँ रख दिया मैंने, तो ये गलत हो जाएगा। इसे रखना किधर है, what would be the correct location? कह रहे हैं कि above bogie pivot, that means it has to be placed, accelerometer has to be placed above this. और साइडवेज अगर देखेंगे तो आप वो यहाँ पे होगा, चाहे आगे पे रखो चाहे पीछे पे रखो। आ रही बात समझ में? आप लोगों को समझ में आ रही बात मैं क्या कहना चाह रहा हूं?
हेलो, आप लोग समझ पा रहे हैं मैं क्या बता रहा हूँ?
जी सर। जी sir.
Okay okay, thank you. ठीक है, तो ये जरूरी है समझना कि कोच के बीच में नहीं रखना है, बोगी के सेंटर में रखना है। ठीक है, बोगी का सेंटर यानी कि पिवट पॉइंट, नीचे पिवट पॉइंट उसके ऊपर, क्योंकि क्या है जो जर्क वगैरह आएगा, एक्सेलरेशन, लैटरल एक्सेलरेशन आएगा, वर्टिकल एक्सेलरेशन आएगा, ये बोगी पिवट के ऊपर जो है ना ट्रांसफर होएगा ना, तो ये रिकॉर्डिंग हमारी सही हो पाएगी। तो वही यहाँ पर कहा जा रहा है, vertical and lateral ride index on coach floor above bogie pivot accelerometer location, यानी ये एक्सेलरोमीटर लोकेशन है, and in test vehicle, and in test vehicle locomotive in laser contactless TRCs. ठीक है, and in test vehicle in laser contactless TRCs, यानी कि लेजर कॉन्टैक्टलेस टीआरसी में टेस्ट व्हीकल में लगाया जाता है। ठीक है, आगे का पैरामीटर हम पढ़ते हैं, ये सब तो क्लियर हो गया। ये पैरामीटर इंडेक्स अभी पॉइंट नंबर जी पे हैं हम लोग अभी, we are on point number G. Parameter index for unevenness, पहले स्टैंडर्ड डिविएशन था, अब पैरामीटर इंडेक्स की बात हो रही है। देखिए पीछे का पॉइंट मैं थोड़ा लेकर चलता हूं आपको पीछे। पहले हमने बात किया था स्टैंडर्ड डिविएशन की, standard deviation for unevenness, standard deviation for alignment. अब parameter index, these are different index, है कि नहीं। Parameter index for unevenness on long, on short chord and long chord, UNI 1 यानी शॉर्ट कॉर्ड, 2 यानी long chord. Parameter index for unevenness on long, uh, short chord, long chord, alignment index long chord, uh, short chord, long chord. ठीक है, next track quality index TQI। पहले जो है हमारे मैनुअल में ट्रैक ज्योमेट्री इंडेक्स करके एक पैरामीटर हुआ करता था, अब that has been change to track quality index. पहले टीजीआई कहा जाता था, टीजीआई सेक्शन का टीजीआई क्या है, ट्रैक ज्योमेट्री इंडेक्स क्या है। अब जो है वो चीज बिल्कुल एलिमिनेट हो गई है, अब उसकी जगह पर, uh, what we have got is TQI, track quality index. Track quality index on both short and long chord, तो उसको शॉर्ट कॉर्ड में TQIS, लॉन्ग कॉर्ड में TQIL। ठीक है, तो ट्रैक क्वालिटी इंडेक्स दिया जाता है 200 मीटर पे। इसी तरीके से कॉम्पोजिट ट्रैक क्वालिटी इंडेक्स, अभी कॉम्पोजिट ट्रैक क्वालिटी इंडेक्स किसके लिए लिया जाएगा, तो sections having speed more than 100 kmph, यानी कि जब मेरी गाड़ी 100 के ऊपर की स्पीड पर चल, टीआरसी जब मेरा 100 केएमपीएच के ऊपर चल रहा है जिस सेक्शन में, वहां पर वो क्या करेगा, 200 मीटर पे TQIC यानी ट्रैक क्वालिटी इंडेक्स कॉम्पोजिट या कॉम्पोजिट ट्रैक क्वालिटी इंडेक्स भी हमें देगा। ठीक है, ठीक है, और एक और मेंटेनेंस इंडक्शन इंस्ट्रक्शन देगा। एक मेंटेनेंस इंस्ट्रक्शन हमें दिया था, किसके लिए दिया था? गेज के लिए दिया था, है कि नहीं? देखो ऊपर यहाँ पर देखो maintenance instruction corresponding to gauge M I G, need based limit, urgent limit. ऐसे यहाँ पर एक और मेंटेनेंस इंस्ट्रक्शन दे रहा है करस्पॉन्डिंग टू स्टैंडर्ड डिविएशन, तो M I S D based on planned maintenance limit and need based maintenance limit for unevenness and alignment, for unevenness and alignment. तो दो मेंटेनेंस इंस्ट्रक्शन देता है, एक गेज के लिए देता है, गेज के लिए जो देता है वो होता है एनबीएमएल और यूएमएल के लिए, और स्टैंडर्ड डिविएशन के लिए जो मेंटेनेंस इंस्ट्रक्शन दे रहा है वो पीएमएल और एनबीएमएल के लिए दे रहा है, वो अनइवननेस और अलाइनमेंट के लिए है। ठीक है, अनइवननेस एंड अलाइनमेंट के लिए है। तो ये हमारा जो रिजल्ट है reported for, these are the result reported for 200 meters, 200 meters पे details for every block of 200 metre में ये सारी डेटा, इतना सारी चीजें होती है। नेक्स्ट हमारा है results reported for whole kilometre. Next हमारा क्या है? Results reported for whole kilometre. तो result reported for whole kilometre में क्या है देख लेते हैं जरा उसको। एक किलोमीटर हमारा जो है उसके अंदर क्या क्या रिजल्ट आएगा। तो पहला है मेरा total number of peaks above NBML on long chord and short chord for alignment and unevenness. अभी हमने पढ़ा ना एनबीएमएल, तो नीड बेस्ड मेंटेनेंस लिमिट, तो total number of peaks, peaks यानी वैल्यूज, एक रेंज होगा तो ना, तो नीड बेस्ड मेंटेनेंस लिमिट की कुछ वैल्यू होगी लॉन्ग कॉर्ड शॉर्ट कॉर्ड पे। तो कह रहा है कि total number of peaks above need based maintenance limit on long chord and short chord for alignment and unevenness, ये ले लेगा। दूसरा total number of peaks above NBML and urgent limit on short base for twist. Twist का बेस कितना था? तीन, शॉर्ट बेस कितना था? I guess तीन मीटर था ना, कितना था? एक मिनट देख लेते हैं जरा हम लोग। ट्विस्ट के लिए शॉर्ट बेस, यस तीन मीटर ना। तो कह रहे हैं कि total number of peaks above NBML, total number of peaks above NBML on short base for twist, ये हो गया। Next total number of peaks above NBML and UML for gauge, total number of peaks above need based maintenance limit and urgent maintenance limit for gauge.
फिर total number of peaks above urgent maintenance limit for vertical and acceleration, vertical and lateral acceleration. Now this is UML is very, uh, critical thing. इसका फुल फॉर्म ही है अर्जेंट मेंटेनेंस लिमिट, यानी कि total number of peaks above urgent maintenance limit for vertical and lateral acceleration. जहां पर भी अर्जेंट मेंटेनेंस लिमिट आता है, पीक आती है, उसको तुरंत का तुरंत अटेंड करना पड़ता है। It has to be attended on priority. So total number of peaks above urgent maintenance limit for vertical and lateral acceleration. Next, parameter indices for unevenness on long and short chord, alignment for long and short chord. Next है track quality index on both short and long chord. ठीक है, short chord, long chord, और फिर composite track quality index for speed more than 100 kmph. अभी हमने 200 मीटर में भी देखा था, तो यहाँ पर भी कह रहा है कि जहां पर भी स्पीड 100 से ज्यादा की होगी वहां पर composite track index, track quality index composite, यानी कॉम्पोजिट ट्रैक क्वालिटी इंडेक्स ये हमें मिल जाएगा। साथ ही साथ में और क्या इसके अंदर, अ, डेटा रिकॉर्ड होता है, average speed, vertical and lateral ride index on coach floor above bogie, same point है ना, वर्टिकल लैटरल राइड इंडेक्स, ये हो गया। अब यहाँ पे समथिंग वेरी यूनिक, ये यहाँ पर है एक एक किलोमीटर के अंदर क्या है, 10 highest peak, 10 highest peak values of alignment and unevenness parameters with, with location on long and short chord out of the maximum peak measured for each 50 meter block of a kilometer. ठीक है, एक किलोमीटर के अंदर 10 हाईएस्ट पीक फॉर अलाइनमेंट और अनइवननेस के लिए लेगा out of the maximum peak values measured for each 50 meter block of a kilometer. एक किलोमीटर के हर 50-50 मीटर पे वो क्या है, पीक रिकॉर्ड करता है लॉन्ग कॉर्ड और शॉर्ट कॉर्ड, शॉर्ट कॉर्ड पे। तो जो 10 हाईएस्ट पीक होंगे अलाइनमेंट और अनइवननेस के, वो हमें बताता है एक किलोमीटर के अंदर। दूसरा ट्विस्ट पैरामीटर के लिए भी 10 हाईएस्ट पीक अगेन 50 मीटर ब्लॉक पर है। अब ये यहाँ पर जो है लॉन्ग कॉर्ड और शॉर्ट, शॉर्ट कॉर्ड था, लेकिन यहाँ पर जो है ट्विस्ट पैरामीटर किस पे लेता है, वो हमेशा किस पे ले रहा है, शॉर्ट बेस पर ले रहा है। ठीक है, next 10 highest peak for variation of gauge over nominal gauge, ये 50-50 मीटर पे लेगा ये भी। नेक्स्ट हमारा है 10 highest peak for vertical and lateral acceleration, 10 highest peak values of vertical and lateral acceleration with locations against 50 meter block पर। 10 highest peak for twist on, देखिए दो चीजें यहाँ पर, मैं दोनों को यहाँ पे हाईलाइट कर देता हूँ, ये इसको इरेज कर देते हैं पहले।
यहाँ पर उन्होंने कहा था ten highest peak value of twist parameter with location on short base, और यहाँ है ten highest peak value of what, नहीं सॉरी ये वाला नहीं, इसके बाद वाला, सॉरी ये वाला। और क्या है यहाँ पर, ten maximum highest peak values, ten maximum peak values of twist on short base exceeding UML with location. यहाँ खाली हाईएस्ट पीक बता रहा था शॉर्ट बेस पर, यहाँ पर एक्सीडिंग यूएमएल, यूएमएल की जो वैल्यू होगी उससे दस कौन कौन सी पीक एक्सीड कर रही है वो यहाँ बताएगा। इसी तरह से ten maximum peak value gauge के बेसिस पर जो यूएमएल के ऊपर एक्सीड कर रही है, और दस maximum peak value for vertical and lateral acceleration UML के ऊपर। देखिए दोनों चीजों में थोड़ा सा फर्क है, दस हाईएस्ट पीक अलग-अलग पैरामीटर पे दिया, फिर दस मैक्सिमम पीक दिया। ये जो था हर पचास-पचास मीटर पर लेता है पीक वैल्यू, इसमें से जो दस हाईएस्ट वैल्यू है वो यहाँ पर दे दिया। और यहाँ क्या है, अर्जेंट मेंटेनेंस लिमिट एक डेटम है कि भाई इस लिमिट के ऊपर गया तो अर्जेंट मेंटेनेंस, ये भी हम लोग आगे पढ़ने वाले हैं, ये N B M L, P M L और ये जो आपका यू एम एल, ये हम लोग पढ़ने वाले हैं आगे। अभी फिलहाल के लिए इतना समझ लीजिए आप कि जो है अर्जेंट मेंटेनेंस लिमिट की कुछ वैल्यू होगी, तो वो जो वैल्यू है उसको जब क्रॉस किया तो वो कितने आए, मैक्सिमम दस तक लेगा वो, दस से कम रहे तो कोई बात नहीं लेगा, दस से ज्यादा तो टेन मैक्सिमम पीक वैल्यू लेगा वो। वो यहाँ पे हमको पूरा का पूरा डेटा दे देता है। तो these are the something recorded on one kilometre के अंदर। दो सौ मीटर पे क्या क्या पैरामीटर था, वो क्या क्या चीजें देता था डेटा रिपोर्ट में, वो हमने देख लिया। एक किलोमीटर में क्या क्या दे देता है वो हमने भी देख लिया। ठीक है, एक बार मैं फिर से दिखा देता हूँ आप लोग को सरसरी तौर पर। Details of every block of two hundred metre, उसके जो पैरामीटर्स थे, फिर बाद में report for results reported for whole kilometre, उसके कुछ पैरामीटर्स हैं। ठीक है, इसके बाद में लास्ट में क्या कह रहा है, SMS alerts would be generated, system दिया है इसके अंदर, SMS alerts would be generated for cases of exceedance of UML during TRC recording, यानी जब आपकी टीआरसी चल रही है तो जिन जिन पैच पर अलग-अलग एस्पेक्ट थे ना यूएमएल के, अर्जेंट मेंटेनेंस लिमिट के, तो जहां जहां पर भी यूएमएल की वैल्यू को एक्सीड करेगा वो क्या करेगा, टीआरसी हमारा एसएमएस अलर्ट देगा। क्या करेगा, तुरंत एसएमएस अलर्ट जनरेट कर देगा। ठीक है, तो SMS alert would be generated for cases of exceedance of UML during TRC recording. These alert would be sent through TMS. ये अलर्ट कहाँ से जाता है, टीएमएस के थ्रू जाता है।
to concern JE P-way, यानी सेक्शन एसएससी पीवे यानी sectional PWI, in charge PWI, AEN and sectional senior DN और अलॉन्ग विद सीनियर कोऑर्डिनेशन, यानी कि डिवीजन के जितने भी हमारे पीडब्ल्यूआई से लेके सीनियर कोऑर्डिनेशन तक जितने भी ऑफिशियल्स हैं, इन सारे के सारे लोगों को एसएमएस तुरंत चला जाएगा कि जिन जिन जगहों पर यूएमएल एक्सीड हुआ है, जिन जिन जगहों पर यूएमएल एक्सीड हुआ है। ये एसएमएस देने का मकसद ये है कि सारे ऑफिशियल्स को पता चल जाए फला फला पैच पर यूएमएल की वैल्यू एक्सीड हुई है, आप तुरंत का तुरंत वहां पर अटेंशन कीजिए। आई बात समझ में? तो this is the concept behind this SMS alert. SMS alert इसलिए दिया जाता है ताकि जो है कंसर्न ऑफिशियल्स को पता चल जाए कि भाई ये ये पर्टिकुलर पैच पर जो है यूएमएल आया है, उसको तुरंत अटेंड किया जाए। यही तो है कि हम जो हमने देखा ना मैकेनाइज वे में क्यों कर रहे हैं, हमने क्या किया उसको, हमने क्या किया इसको क्वांटिफाई कर लिया ना, ऑब्जेक्टिव असेसमेंट जिसको हम कर रहे थे, ऑब्जेक्टिव असेसमेंट। तो this is the objective assessment. अब ऑब्जेक्टिव असेसमेंट है तो पता चल रहा है कि भाई ये यहाँ पर ज्यादा खराबी है, है कि नहीं। और इसके अलावा आप ये plant maintenance, need based maintenance, ये सारी की सारी चीजें भी हम लोगों को आगे देखने को मिलेगी, ठीक है। तो this way para 509 is completed.